So guys welcome back to micro classes. हमारी सी सी एस यू और एम एस यू की BEd सेकेंड ईयर की क्लासेज चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है ज्ञान भाषा व पाठ्यचर्या। आज का हमारा एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है Pathyakram ke prakar. जो हमारे करिकुलम होते हैं वे कितने प्रकार के होते हैं। जब हम करिकुलम को डिजाइन करते हैं तो कितने तरह के करिकुलम हम डिजाइन कर सकते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, ज़्यादातर शॉर्ट में आता है। किसी भी एक प्रकार के बारे में आपसे पूछ लेंगे ये क्या होता है, ये क्या होता है, फिर ये क्या होता है, इसकी व्याख्या कीजिए। ज़्यादातर शॉर्ट में आता है। तो कुछ ये हमारे आज के करिकुलम के प्रकार है, इनकी हम व्याख्या करेंगे। तो Pathyakram ke prakar, सबसे पहले हल्की सी इंट्रोडक्शन लिख देते हैं। पाठ्यक्रम एक विशेष विषयों या बहुत से विषयों की श्रृंखला होती है जो छात्रों को एक निश्चित समयावधि में सीखने के लिए निर्धारित की जाती है। पाठ्यक्रम किसी भी समाज की शिक्षा व्यवस्था का प्रतीक होता है। पाठ्यक्रम में निर्धारित करता है कि छात्रों का विकास किस दिशा में चलेगा। पाठ्यक्रम भी विभिन्न प्रकारों का होता है। कुछ प्रमुख प्रकार पाठ्यक्रम के निम्नलिखित वर्णित है। तो इस प्रकार करके आप ये लिख सकते हैं। अगर पेपर में आपके आता है कि पाठ्यक्रम के प्रकारों के बारे में वर्णित कीजिए तो आप ये लिख सकते हैं। शॉर्ट में आता है तो कोई एक या दो आपसे पूछेंगे, फिर तो डायरेक्ट आपको उसी की व्याख्या करनी है। तो ये छह प्रकार के पाठ्यक्रम है इंपॉर्टेंट जो आपके Syllabus में है BEd के, एक एक करके इनको एक्सप्लेन करते हैं। अब सबसे पहला पाठ्यक्रम है हमारा ekikrit pathyakram, इंटीग्रेटेड करिकुलम। देखो ekikrit pathyakram वो पाठ्यक्रम होता है जिसके अलग-अलग विषयों में आपस में संबंध होता है। मतलब कोई सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं, जब दूसरा सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि जो सब्जेक्ट आपने पहले पढ़ा है वो आपकी हेल्प कर रहा है इस सब्जेक्ट में। जैसे आपने मैथ पढ़ लिया, फिर आप फिजिक्स पढ़ेंगे तो मैथ फिजिक्स में आपके काम करेगा। इसी तरह से हिस्ट्री और ज्योग्राफी हमेशा एक साथ चलती हैं, दोनों एक दूसरे की हेल्प करती हुई चलती हैं। इकोनॉमिक्स भी उन्हीं के साथ आ जाती है। अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ी उसके बाद आप बायो पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा केमिस्ट्री आपकी हेल्प कर रही है, क्योंकि बायो में इक्वेशन वगैरह सभी में ही चीज़ें आती है। तो ये क्या हुआ, ekikrit pathyakram हो गया। सारा पाठ्यक्रम एक साथ इकट्ठा हो रखा है, सेंटर उसका एक है, एक जगह से वह बना हुआ है। तो ekikrit pathyakram क्या होता है, ऐसा पाठ्यक्रम जिसके अलग-अलग विषयों में आपस में संबंध होता है, विषयों के ज्ञान में आपस में संबंध होता है, वो ekikrit pathyakram होता है। आसान सा पॉइंट है। अब इसके बारे में कुछ लिख देते हैं। प्रत्येक पाठ्यक्रम के विषयों को दो तरीके से हम निर्धारित कर सकते हैं। पहला तरीका तो यह है कि पाठ्यक्रम में जितने भी विषय हैं उनमें एक दूसरे में कोई भी संबंध न हो। दूसरा तरीका यह है कि पाठ्यक्रम में जितने भी विषय रखे जाएं उनका संबंध एक दूसरे से हो। मतलब क्या हुआ, एक दूसरे से उनका जो ज्ञान है वह संबंधित हो।
जो दूसरे प्रकार का पाठ्यक्रम होता है जिसमें विषयों में आपस में संबंध होता है, इसमें सब विषयों में एक प्रकार की समानता पाई जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप ज्ञान की एकता स्थापित हो जाती है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम को ekikrit pathyakram कहा जाता है। ekikrit pathyakram के विभिन्न विषयों के ज्ञान में आपस में संबंध पाया जाता है। जैसे भौतिक विज्ञान तथा रसायन विज्ञान के अध्ययन में हमें गणित का प्रयोग करना पड़ता है, तो ये भौतिक रसायन गणित एक साथ सम्मिलित हो जाते हैं। भूगोल को हम बिना इतिहास के नहीं समझ सकते। तो इस तरह से ऐसा Syllabus जिसके विभिन्न विषयों के ज्ञान में आपस में संबंध होता है, उस Syllabus को हम ekikrit Syllabus बोलते हैं। इसका लाभ यह होता है कि छात्र एक विषय का ज्ञान प्राप्त करते करते अन्य विषयों के बारे में भी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं तथा छात्रों को पाठ्यक्रम बोझ रूपी प्रतीत नहीं होता। इस प्रकार वह पाठ्यक्रम जिसके सभी विषय अंतर संबंधित हों ekikrit pathyakram कहलाता है। आसान सी बात है। हेंडरसन ने क्या कहा है, ekikrit pathyakram वह है जिसके विषयों के बीच कोई अवरोध, रुकावट या दीवार नहीं होती। तो जो सब्जेक्ट हैं अलग-अलग, उनके बीच कोई रुकावट नहीं होती, उनके ज्ञान में समानता होती है। ekikrit pathyakram में विभिन्न विषयों के ज्ञान को अलग-अलग खंडों में प्रस्तुत न करके सब विषयों को मिलाकर ज्ञान को एक इकाई के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। इससे बालक ज्ञान को पूर्ण वास्तविक रूप में ग्रहण करता है और ज्ञान स्थायी हो जाता है। अब ekikrit pathyakram के गुण या विशेषताएं देख लेते हैं। इस तरह लिख देना आप, ये लाइन मैंने लिखी हुई है यहाँ पर, ये लाइन बच्चे छोड़ देते हैं कि ekikrit pathyakram की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित वर्णित है। ekikrit pathyakram के माध्यम से बालकों को विभिन्न विषयों का ज्ञान एक साथ प्राप्त होता है। तो जैसे हम मैथ पढ़ते हैं तो मैथ के साथ साथ हम फिजिक्स भी पढ़ रहे होते हैं, केमिस्ट्री के भी काफ़ी चीज़ें हमें वहाँ पता चल रही होती है क्योंकि वो चीज़ें केमिस्ट्री में काम आएंगी। हम केमिस्ट्री पढ़ते हैं, बायो पढ़ते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमने ये चीज़ पहले ही पढ़ रखी है, तो केमिस्ट्री पढ़ते पढ़ते हम बायो के भी कुछ चीज़ें सीखते रहते हैं, तो हमें ज्ञान एक साथ प्राप्त होता है कई विषयों का। इसमें ekikrit pathyakram से छात्रों के पूर्व ज्ञान और नवीन ज्ञान के मध्य संबंध स्थापित करना आसान हो जाता है, क्योंकि पूर्व ज्ञान जो हमने पढ़ा हुआ है वह बार बार हमारे सामने आ रहा है, तो पूर्व ज्ञान और नवीन ज्ञान के मध्य अच्छा संबंध स्थापित होता है इससे। ekikrit pathyakram सर्वांगीण विकास के साथ साथ जीवन उपयोगी शिक्षा भी प्रदान करता है। बालकों का सर्वांगीण विकास तो करता ही है, जीवन उपयोगी शिक्षा प्रदान करता है ये हमारा जो ekikrit pathyakram होता है। ekikrit pathyakram बालक की रुचियों के अनुरूप होता है। इसमें ज्ञान को एक इकाई के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, मतलब सभी विषयों के ज्ञान को सम्मिलित कर एक यूनिट के रूप में, बंडल के रूप में प्रस्तुत किया जाता है बच्चों के सामने। ज्ञान के स्थायीकरण में सहायता करता है ये। छात्रों को पाठ्यचर्या बोझिल नहीं लगती, यह छात्रों की शिक्षण के प्रति रुचि को बढ़ाता है। तो ये इसकी कुछ विशेषताएं थी। अब नेक्स्ट पाठ्यक्रम की बात करते हैं, जो है हमारा बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, चाइल्ड सेंटर्ड करिकुलम।
देखो, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम क्या होता है? ऐसा पाठ्यक्रम जिसमें हम बालक को ध्यान में रखकर अपने विषयों का चुनाव कर रहे हैं और क्रियाओं का चुनाव कर रहे हैं। हमारे किस प्रकार के बालक हैं, क्या उनकी आयु है, उनकी रुचि, अक्षमता, योग्यताएं क्या हैं, उन सबको ध्यान में रखकर अगर हम किसी पाठ्यक्रम का निर्माण कर रहे हैं उस पाठ्यक्रम को हम बाल केंद्रित पाठ्यक्रम कहेंगे। अगर आप बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का निर्माण कर रहे हैं तो आप सबसे पहले ये डिसाइड करेंगे किस आयु के बालकों के लिए आप पाठ्यक्रम का निर्माण कर रहे हैं, किस क्षेत्र के हैं वे, उनकी रुचि क्या है, उनकी योग्यता क्या है, उनकी क्षमता क्या है, वे क्या चीज़ पढ़ना चाहते हैं, तो उसके अनुसार आप पाठ्यक्रम का निर्माण करेंगे। तो बच्चों को ध्यान में रखकर, बच्चे कैसे हैं हमारे, जब आप पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं वह पाठ्यक्रम बाल केंद्रित पाठ्यक्रम कहलाता है। बाल केंद्रित पाठ्यक्रम वह पाठ्यक्रम होता है जिसका निर्माण बालकों की प्रवृत्तियों, रुचियों, उनकी आवश्यकताओं आदि अन्य महत्वपूर्ण पहलुओं को ध्यान में रखकर किया जाता है। यह पाठ्यक्रम बालकों की मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के अनुरूप होता है। इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत उन विषयों को रखा जाता है जो बालक बौद्धिक विकास स्तर, उनकी बुद्धि और रुचियों के अनुकूल होते हैं। जो बालक के बौद्धिक विकास के स्तर वह उनकी बुद्धि, रुचि आदि के अनुकूल होते हैं। बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का निर्माण बालक की विभिन्न अवस्थाओं की रुचियों, आवश्यकताओं, क्षमताओं, योग्यताओं आदि के अनुरूप किया जाता है। इससे व्यक्तिगत सर्वांगीण विकास होता है। जेम्स एस ली ने क्या कहा है? छात्र केंद्रित पाठ्यक्रम वह पाठ्यक्रम है जो पूर्णतः और समग्र रूप से सीखने वालों में निहित होता है। वर्तमान समय में बहुत सी शिक्षण विधियों जैसे मोंटेसरी विधि, किंडरगार्टन विधि, डाल्टन विधि आदि पर जोर दिया जा रहा है, जो बाल केंद्रित पाठ्यक्रम के अनुरूप ही होती है। इसमें बालकों को स्वतंत्रता प्रदान कर उनके अनुरूपी शिक्षण पर बल दिया जाता है। तो ये बाल केंद्रित हमारी जो ये पाठ्यक्रम है इसकी कुछ विशेषताएं हैं। इसी पाठ्यक्रम के आधार पर आधुनिक शिक्षण पद्धतियां विकसित हुई हैं जो शिक्षार्थियों के विकास के सभी पक्षों को मजबूत बनाती है। यह पाठ्यक्रम पूर्णतः बालक के अधिगम संबंधी पक्ष को मजबूत करता है। यह पाठ्यक्रम पूर्णतः बाल विज्ञान के सिद्धांतों के अनुरूप है। यह पाठ्यक्रम बालक के व्यक्तित्व विकास में अत्यंत सहायक होता है, क्योंकि बालक के अनुरूप है तो बालक का व्यक्तित्व का तो विकास हो गया, पर्सनैलिटी उसकी अच्छी तो होगी। इस प्रकार का पाठ्यक्रम बालक के क्रियात्मक पक्ष को मजबूत करता है। क्रियात्मक पक्ष मतलब क्रियाएं करने बच्चे अच्छी सीख लेते हैं इस प्रकार के पाठ्यक्रम से। यह पाठ्यक्रम पूर्णतः बालक की रुचियों, अक्षमताओं और आवश्यकताओं के अनुरूप होता है। यह पाठ्यक्रम छात्रों को ज्ञान, सूझबूझ, जीवन मूल्यों आदि का ज्ञान प्रदान करता है, जिससे उनमें समाज कल्याण की योग्यता विकसित हो जाती है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम से बालक की शिक्षा के प्रति रुचि विकसित होती है। अत्यधिक व्यवहारिक होने के कारण यह बच्चों के आने वाले जीवन में उपयोगी सिद्ध होता है। इसमें पुस्तकीय ज्ञान पर कम बल दिया जाता है। व्यवहारिक और सैद्धांतिक पक्ष की अपेक्षा इसमें हम सैद्धांतिक पक्ष की अपेक्षा हम व्यवहारिक ज्ञान पर बल देते हैं, इसमें जो बच्चों के जीवन में काम आए। तो ये इसकी कुछ विशेषताएं थी। अब बात कर लेते हैं हम विषय केंद्रित पाठ्यक्रम की।
ये जो विषय केंद्रित पाठ्यक्रम होता है ये बाल केंद्रित पाठ्यक्रम से बिल्कुल उल्टा होता है। बाल केंद्रित पाठ्यक्रम में हम बालक को सेंटर में मानकर अपने पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं। विषय केंद्रित पाठ्यक्रम ये प्राचीन पाठ्यक्रम पद्धति है। इसमें हम बस सब्जेक्ट को ही देखते हैं कि हमारा ये सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट की क्या क्या जानकारी हमें बालक को देनी चाहिए। अब हमें फर्क नहीं पड़ता हमारा बालक कैसा है, सब्जेक्ट हमारा मेन है, सब्जेक्ट की जानकारी हमें बच्चों को करानी है। तो हम सब्जेक्ट ले लेते हैं अलग अलग, उनके बारे में खास खास बातें नोटिस कर लेते हैं कि ये जानकारी बच्चों को होनी चाहिए और वे जानकारी हम बच्चों को कराते हैं, चाहे पुस्तकों के द्वारा कराएं, चाहे रटने के द्वारा कराएं, चाहे कैसे भी कराएं। सब्जेक्ट की जानकारी हमें बच्चों को करानी है, चाहे हमारा बच्चा कैसा भी हो। तो विषय को केंद्र में मानकर विषय के आधार पर विषय की जानकारी बच्चों को प्रदान करने के लिए जो पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाता है वो विषय केंद्रित पाठ्यक्रम कहलाता है। ये हमारा मनोवैज्ञानिक नहीं होता और प्राचीन पद्धति है एक। विषय केंद्रित पाठ्यक्रम उस पाठ्यक्रम को कहते हैं जिसमें विषय को आधार मानकर पाठ्यक्रम नियोजित किया जाता है, अर्थात इसमें बालकों की अपेक्षा विषयों को अधिक महत्व दिया जाता है। विषय आधारित पाठ्यक्रम में बालक की रुचियों, क्षमताओं, योग्यताओं आदि को कोई महत्व नहीं दिया जाता। इस पाठ्यक्रम का सूत्रपात प्राचीन ग्रीक और रोम विद्यालयों में हुआ था। इस पाठ्यक्रम में विषयों के ज्ञान को अलग अलग रूप में देने की व्यवस्था होती है। इसमें सभी विषयों के अंतर्गत आने वाले ज्ञान को अलग अलग निश्चित कर लिया जाता है और उसी के अनुसार विभिन्न पुस्तकों की रचना की जाती है, जिस जिन पुस्तकों से बालकों को ज्ञान प्रदान किया जाता है। चूँकि इस प्रकार के पाठ्यक्रम में पुस्तकों पर बल दिया जाता है, इसी इसीलिए इसे पुस्तक केंद्रित पाठ्यक्रम भी कहा जाता है। यह पाठ्यक्रम बालकों में रटने की आदत का विकास करता है और परीक्षा पर बल देता है, परीक्षा के लिए तैयार होना है बच्चों को। परंतु इसके कुछ लाभ भी हैं, जैसे इस प्रकार के पाठ्यक्रम से शिक्षा के उद्देश्य की पूर्ति हो जाती है। हमारे पाठ्य वस्तु पूर्व निर्धारित होती है, कम समय में टीचर पढ़ा लेते हैं, अधिक बच्चों को पढ़ा लेते हैं, तो कुछ इसके इस तरह के लाभ भी हैं। यह एक निश्चित सामाजिक तथा शैक्षिक विचारधारा पर आधारित होता है। तो ये पाठ्यक्रम क्या होता है, हम अलग अलग सब्जेक्ट चूज कर लेते हैं कि हमारे बच्चों को ये सब्जेक्ट पढ़ने चाहिए और इन सब्जेक्ट का इतना ज्ञान होना चाहिए। उसके अकॉर्डिंग हम बुक वगैरह लिख लेते हैं और उन बुक को बच्चों को पढ़ाते हैं, रटाते हैं, चाहे कैसे भी कराते हैं, वो बुक बच्चों की याद होनी चाहिए। तो हम सब्जेक्ट का ज्ञान कराना चाहते हैं, सब्जेक्ट के आधार पर जिस पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं हम, वो सब्जेक्ट सेंटर्ड हमारा करिकुलम होता है। अब इसकी कुछ विशेषताओं की बात कर लेते हैं। इस प्रकार के पाठ्यक्रम के लक्ष्य व उद्देश्य पहले से निर्धारित होते हैं। इस पाठ्यक्रम का मुख्य आधार शिक्षा और समाज अपनी विचारधारा को मानता है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया सुनिश्चित होती है। अध्यापक और शिक्षार्थी को केवल निर्धारित पाठ्य वस्तु के ज्ञान को अध्ययन करना पड़ता है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम में ज्ञान और नवीन तथ्यों में क्रमबद्धता पाई जाती है पाई। इस प्रकार के पाठ्यक्रम का संबंध प्राचीन रूढ़ियों के होने से परंपरागत ज्ञान को बढ़ावा मिलता है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम में सरलता के गुण के कारण ही शिक्षक और छात्र इस प्रकार के पाठ्यक्रम को अत्यंत महत्व देते हैं। विषय केंद्रित पाठ्यक्रम को मूल्यांकन करना इसका सबसे आसान होता है। इसमें छात्रों की अपेक्षा विषयों की प्रधानता होती है। तो ये इसके कुछ विशेषताएं होती है।
नेक्स्ट है हमारा क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम, कार्य केंद्रित पाठ्यक्रम, ये इंपॉर्टेंट है। तो क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम क्या होता है? ऐसा पाठ्यक्रम जिसमें बच्चे ज़्यादातर क्रियाएं करते रहें, ज़्यादातर क्रियाएं करके सीखे, उस पाठ्यक्रम को हम क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम कहते हैं। ऐसा कोई भी पाठ्यक्रम हो जिसमें बच्चे विद्यालय में जाते हैं तो अलग अलग एक्टिविटी करते हैं, ज़्यादातर एक्टिविटी करते हैं और एक्टिविटी के द्वारा बच्चे कुछ सीख रहे हैं, उस पाठ्यक्रम को हम क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम, कार्य केंद्रित पाठ्यक्रम, क्रिया आधारित पाठ्यक्रम कहेंगे। एक्टिविटी बेस्ड करिकुलम या फिर एक्टिविटी सेंटर्ड करिकुलम। क्रिया केंद्रित पाठ्यक्रम अनेक प्रकार के कार्यों पर आधारित होता है, अर्थात इसके अंतर्गत विभिन्न कार्यों को विशेष स्थान दिया जाता है। इसमें बालक को सामाजिक मूल्य के अनेक कार्य करने होते हैं जो उनके सर्वांगीण विकास में सहायक होते हैं। अतः कार्य केंद्रित पाठ्यक्रम का अभिप्राय उस पाठ्यक्रम से है जिसमें विभिन्न कार्यों के द्वारा बालकों को शिक्षा दी जाती है। इन कार्यों व क्रियाओं का आयोजन छात्रों की रुचि, आवश्यकताओं आदि के अनुरूप किया जाता है। कार्यों का चयन शिक्षक एवं शिक्षार्थियों के सहयोग से किया जाता है। क्रिया आधारित पाठ्यक्रम को महत्व प्रदान करने वाले मनोवैज्ञानिकों में या शिक्षा शास्त्री में जॉन डीवी का नाम, जो हमारे फिलोसफिस्ट हैं, दार्शनिक है, जॉन डीवी का नाम प्रमुख है। उन्होंने क्या कहा था, बालकों को ऐसे कार्यों के द्वारा शिक्षा प्रदान करनी चाहिए जिसके द्वारा आगे चलकर बालक समाज उपयोगी कार्य करने में सक्षम हो सके। तो बालकों को इस प्रकार शिक्षा देनी चाहिए कि वे समाज की के उपयोगिता वाले कार्य कर सके। तो कार्य करने के लिए तैयार करना चाहिए हमें बालकों को। जॉन डीवी के अलावा ब्रूवेकर, किलपैट्रिक आदि प्रयोजनवादियों ने इस प्रकार के पाठ्यक्रम पर विशेष बल दिया है। अब इस पाठ्यक्रम की विशेषताएं देख लेते हैं हम। यह पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम निर्माण में इसमें हम क्या करते हैं, बालक की रुचि आवश्यकताओं का ध्यान रखते हैं। यह पाठ्यक्रम समाज कल्याण की भावना के लिए बनाया जाता है। यह पाठ्यक्रम बालक के सर्वांगीण विकास के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। इससे बालक में स्वयं करके सीखने की आदत का विकास होता है। बालक खुद कुछ करके सीखना चाहता है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम में पाठ्य वस्तु के क्रियान्वयन में बालक अधिक सक्रिय रहते हैं। बालक रुचि लेते हैं, इंटरेस्टिंग हो जाती है वो चीज़ें, क्योंकि बालक सक्रिय रहते हैं। यह बालक में क्रियान्वयन के भाव उत्पन्न करने में सहायक होता है। चयनित पाठ्य वस्तु भी विद्यार्थियों और समाज की उपयोगिता के अनुरूप होती है। यह बालकों को व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करता है। नेक्स्ट है हमारा अनुभव केंद्रित पाठ्यक्रम। इस पाठ्यक्रम में क्या होता है, देखो मानव समाज कब से चल रहा है, कितने साल पुराना मानव समाज हो गया, तो मानव समाज ने कुछ ना कुछ अनुभव तो प्राप्त ही किए हैं। तो इस पाठ्यक्रम में हम जो मानव समाज के अनुभव है वे बच्चों को प्रदान करना चाहते हैं। बस अगर आप कोई ऐसा पाठ्यक्रम बना रहे हैं जिसमें जो मानव समाज ने, हमारे जो पूर्वज हुए हैं उन सबने जो अपने एक्सपीरियंस करे हैं उन अनुभवों को आप बच्चों को बताना चाहते हैं, तो उस पाठ्यक्रम को हम अनुभव केंद्रित पाठ्यक्रम कहेंगे।
इस प्रकार के पाठ्यक्रम में समूची मानव जाति के अनुभवों का समावेश करने की बात कही जाती है। मानव जाति ने वर्तमान तथा अतीत में अनेक अनुभव प्राप्त किए हैं, उनसे बालकों को प्रेरणा मिलती है, साथ ही बहुत सा ज्ञान भी प्राप्त होता है। अतः इस पाठ्यक्रम में मानव के इन अनुभवों को प्रमुखता देकर बालक को इन्हें सिखाया जाता है, जिससे वे अपने जीवन को सरल बना सकते हैं। इस प्रकार के पाठ्यक्रम का समर्थन टीपी नन ने किया है। तो इस पाठ्यक्रम की कुछ ये विशेषताएं हैं। यह पाठ्यक्रम बालक, शिक्षक, विद्यालय, समाज आदि में सौहार्दपूर्ण संबंध स्थापित करने में सहायक होता है। तो बालक, शिक्षक, समाज और विद्यालय आदि में अच्छे संबंध स्थापित हो जाते हैं इस प्रकार के पाठ्यक्रम से। यह पाठ्यक्रम पूर्णतः मनोवैज्ञानिक माना जाता है क्योंकि इसका संबंध बालक की रुचि, योग्यता और अनुभव से होता है। इस पाठ्यक्रम, यह पाठ्यक्रम अत्यंत लचीला होता है। यह बालक के सर्वांगीण विकास में अत्यंत सहायक सिद्ध होता है। यह बालकों को भौतिक वातावरण के साथ समायोजन करना सिखाता है, सृजनात्मक शक्तियों का विकास करता है, बालकों की शारीरिक व मानसिक विकास में अत्यंत सहायक होता है और बालकों को समायोजन करना भी सिखाता है। तो ये कुछ इस पाठ्यक्रम की विशेषताएं हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपने सबसे इंपॉर्टेंट पाठ्यक्रम की, core pathyakram. यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, काफ़ी ज़्यादा बार आया हुआ है ये question, most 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 important है core pathyakram, क्योंकि इस पाठ्यक्रम पर आजकल भारत में बल दिया जा रहा है काफ़ी। अब इसकी बात करते हैं, core pathyakram, core curriculum क्या होता है। देखो core pathyakram क्या होता है। आजकल आप देखते होंगे आपका जो Syllabus होता है, जो करिकुलम होता है, उसमें कुछ सब्जेक्ट तो फिक्स होते हैं जो सभी बच्चों को पढ़ने होते हैं, और कुछ सब्जेक्ट आपके फिक्स नहीं होते, आप अपनी रुचि के अनुसार कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हैं। कुछ तो सभी बच्चों को फिक्स पढ़ने होंगे, कुछ सब्जेक्ट बच्चे अपनी रुचि के अनुसार ले सकते हैं या फिर उन सब्जेक्ट की जगह दूसरे सब्जेक्ट भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार के पाठ्यक्रम को हम core pathyakram कहते हैं। core pathyakram ऐसा पाठ्यक्रम होता है जिसमें विषयों की व्यवस्था इस प्रकार की जाती है कि कुछ विषय तो सभी बच्चों को पढ़ने होंगे और कुछ विषय हमारे ऑल्टरनेटिव होते हैं। अब उन विषय में से बच्चे जो अपनी रुचि के अनुसार विषय में चुन सकते हैं। तो कुछ विषय अगर बच्चों को फिक्स पढ़ने हैं और कुछ विषय में से बच्चे अपनी मर्जी से कुछ चुन सकते हैं, तो वो हमारा पाठ्यक्रम होता है core pathyakram. तो आजकल आप अपने विद्यालय वगैरह में देखना, कुछ सब्जेक्ट तो चा-, चाहे आप आर्ट साइड में हो, चाहे साइंस साइड में हो, चाहे कॉमर्स में हो, आपको फिक्स पढ़ने होंगे। लैंग्वेज पढ़ना होगा आपको, इसके अलावा मैथ वगैरह का ज्ञान आपके लिए फिक्स होता है टेंथ क्लास तक, साइंस आपको टेंथ क्लास तक पढ़नी पढ़नी पड़ती है। इसके अलावा जो कुछ अलग सब्जेक्ट होते हैं, आर्ट होता है आपका, फिजिकल एक्टिविटी होती है, म्यूजिक वगैरह होता है, तो उन सब्जेक्ट में से आप कोई एक ले सकते हैं या एक या दो ले सकते हैं, लेकिन कुछ सब्जेक्ट आपके फिक्स होते हैं। तो ये जो व्यवस्था है, इस प्रकार के पाठ्यक्रम को हम बोलते हैं core pathyakram. core pathyakram उस पाठ्यक्रम को कहते हैं जिसमें कुछ विषय तो अनिवार्य होते हैं तथा अधिक विषय तथा कुछ, ये अधिक नहीं है, ये कुछ है तथा कुछ कुछ विषय ऐच्छिक होते हैं। अनिवार्य विषयों का अध्ययन करना तो प्रत्येक बालक के लिए अनिवार्य होता है तथा ऐच्छिक विषयों को व्यक्तिगत रुचि या क्षमता के अनुसार चुना जा सकता है। उदाहरण के लिए गणित, भाषा जैसी कुछ क्रियाएं तो सबके लिए अनिवार्य होती हैं, तो ये सब्जेक्ट तो सबको पढ़ने ही होंगे। कला, संगीत, व्यायाम आदि कुछ विषयों को अपनी रुचि के अनुरूप चुना जा सकता है। तो core pathyakram बाल केंद्रित होता है। इसे तैयार करते समय बाल बच्चों की अनुकूलतम परिस्थितियों या व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखा जाता है। इसका निर्माण बच्चों की रुचि और स्तर, योग्यता आदि के अनुरूप किया जाता है। core pathyakram के द्वारा बालक को व्यक्तिगत तथा सामाजिक दोनों प्रकार की समस्याओं के संबंध में ऐसे अनुभव प्रदान किए जाते हैं जिनके द्वारा वह अपने भावी जीवन में आने वाली प्रत्येक समस्या को सरलतापूर्वक सुलझाने हेतु एक अच्छा उत्तम नागरिक बन सके। core pathyakram समस्या समाधान पर बल देता है, इसलिए इसमें विभिन्न विषयों का अध्ययन कराया जाता है। इसमें सभी प्रकार के सभी विषयों के शिक्षण का कोई निश्चित समय नहीं होता। देखो, core pathyakram के बारे में ये तो आप जान ही पाए, तो जनरल सी बात है, आप अपने शब्दों में कुछ भी लिख सकते हैं, एक बार इसे पढ़ लेना। core pathyakram क्या होता है, कुछ विषय तो निर्धारित होते हैं फिक्स जो सभी को पढ़ने होंगे, कुछ विषय आपके ऐच्छिक होते हैं, उनमें से आप अपनी रुचि के अनुसार जो विषय चाहते हैं वे चुन सकते हैं। अब देखो इसमें क्या होता है, जो अलग अलग सब्जेक्ट है सबके लिए कोई एक पूर्व निर्धारित समय नहीं होता कि सब सब्जेक्ट को 40 मिनट ही आपको पढ़ाना है। तो कुछ सब्जेक्ट आप 40 मिनट पढ़ा सकते हैं, कुछ सब्जेक्ट आपके एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा चल सकता है। जैसे फिजिकल एक्टिविटी आपका 40 मिनट में कंप्लीट नहीं होता, म्यूजिक का सब्जेक्ट आपका 40 मिनट में कंप्लीट नहीं होगा। तो कोई एक पूर्व निर्धारित समय नहीं होता, एक अलग अलग होता है, पूर्व निर्धारित समय तो होता है लेकिन सबके लिए अलग अलग होता है, कोई एक ही नहीं होता। इनमें सभी विषयों के शिक्षण के लिए कोई एक निश्चित समय नहीं होता, कोई फिक्स नहीं होता पहले से कि यही है, किसी के लिए कम होता है, किसी के लिए ज़्यादा होता है, कोई एक ही नहीं होता। कुछ विषयों का शिक्षण तो 40 मिनट तक हो सकता है और कुछ विषयों का शिक्षण 40 मिनट से कहीं अधिक समय तक चल सकता है। core pathyakram का विकास अमेरिका में हुआ है, लेकिन अपनी उपयोगिता के कारण ये भारत जैसे बहुत से देशों में प्रसिद्ध होता जा रहा है। अब इसकी प्रमुख विशेषता या लाभ की बात कर लेते हैं हम। इसमें छात्रों के पास अपनी रुचि के अनुरूप विषयों को पढ़ने की स्वतंत्रता होती है। इसमें बच्चों को पाठ्यक्रम बोझ रूपी प्रतीत नहीं होता, ऐसा नहीं लगता बच्चों को कि हमें सभी विषय ही पढ़ने हैं, जो हम, हमारी मर्जी भी नहीं है वो भी हमें पढ़ना पड़ेगा, तो बोझ नहीं लगता उन्हें पाठ्यक्रम। शिक्षण कार्य छात्रों के लिए मनोरंजक बन जाता है। इसके अंतर्गत एक ही ज्ञान को अनेक विषयों के माध्यम से प्रदान किया जाता है, जिससे ज्ञान अधिक अच्छा प्रभावी प्राप्त होता है बच्चों को। यह पाठ्यक्रम सीखने के उन सभी अनुभवों और पहलुओं पर बल देता है जो छात्रों के लिए लाभकारी और समाज के लिए हितकर हो। इस पाठ्यक्रम द्वारा बालकों को कार्य बालकों को कार्यों के द्वारा शिक्षा प्रदान की जाती है और उनमें समस्या सुलझाने के कौशलों का विकास किया जाता है। यह पाठ्यक्रम मनोवैज्ञानिक व बाल केंद्रित होता है।
इसमें शिक्षण हमारा समस्या केंद्रित होता है, मतलब हम बच्चों को समस्या देते हैं, बच्चे उस समस्या का समाधान करते हैं तथा छात्रों को कार्य एवं समस्याओं को हल करने के अनुभव प्रदान किए जाते हैं। यह पाठ्यक्रम सभी छात्रों की सामान्य आवश्यकताओं की पूर्ति करने का प्रयास करता है। इसमें अधिकतर शैक्षिक कार्यक्रम छात्र और शिक्षक दोनों ही मिलकर तैयार करते हैं, आयोजित करते हैं, मतलब पूर्ण करते हैं। तो ये क्या हुआ, हमारा कोर, core pathyakram की विशेषताएं होती है। अब core pathyakram की सीमाएं भी देख लेते हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसकी सीमाएं भी पढ़ लेते हैं। इसके अंतर्गत कई विषयों को एक साथ पढ़ाया जाता है, जो कि व्यवहारिक दृष्टि से पढ़ाना कठिन हो जाता है। बहुत सारे सब्जेक्ट हो जाते हैं, व्यवहारिक दृष्टि से पढ़ाना उन्हें कठिन हो जाता है। core pathyakram आधारित शिक्षा की व्यवस्था करना अधिक खर्चीला होता है, क्योंकि हर विद्यालय में हर सब्जेक्ट की व्यवस्था हमें करनी पड़ेगी। इसमें कुछ विषय का शिक्षण तो अधिक समय तक चलता है। इसमें क्या होता है, कुछ सब्जेक्ट का शिक्षण ज़्यादा समय तक चलता है, जिन्हें दैनिक समय सारणी में फिट करना थोड़ा कठिन हो जाता है। कई विषयों के होने से हर विद्यालयों में उचित कमरों और शिक्षकों की व्यवस्था करना कठिन हो जाता है। कई बार core pathyakram से शिक्षा प्राप्त कर व्यक्ति कॉलेज में प्रवेश लेने की पात्रताओं को पूरा भी नहीं कर पाता। कई बार हम क्या करते हैं, ऐसे विषयों का चयन कर लेते हैं, अगर हमें किसी विशेष कॉलेज में एडमिशन लेना है तो जो विषय हमें उस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए चाहिए वे हमारे पास होते ही नहीं। तो कई बार हम उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए और अपने किसी विशेष विद्यालय में या कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए जो उनकी पात्रता होती है कभी-कभी उन्हें भी पूरा नहीं कर पाते हैं। कई बार विद्यार्थी ऐसे विषयों का चयन कर लेते हैं जो उनके आगामी भविष्य वाले जीवन में ज़्यादा सहायक सिद्ध नहीं होते। गाँव का रहने वाला व्यक्ति कॉमर्स वगैरह ले लेगा, गाँव में उसे रहना है तो कॉमर्स का उसके जीवन में कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर वह कृषि लेता या आर्ट्स लेता तो थोड़ा बहुत उसे फ़ायदा भी रहता। तो ये चीज़ें भी हो जाती हैं, बच्चों को पता नहीं होता। इसके अलावा एक इसका नुकसान ये भी हो जाता है कि बच्चे अलग-अलग विषयों का ज्ञान प्राप्त करते हैं, कुछ विषयों को छोड़ देते हैं, तो सभी विषयों का ज्ञान बच्चों को नहीं प्राप्त हो पाता, ये भी इसका एक नुकसान हो जाता है। तो ये आज की हमारी क्लास थी पाठ्यक्रम के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से होते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने BEd ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। BEd की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेज लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.